जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पर। दोस्तों, फाइनेंशियल ईयर 22-23 यानी असेसमेंट ईयर 23-24 की इनकम टैक्स के रिटर्न के लिए एक कॉमन जो क्वेश्चन है, बहुत सारे लोगों का ये क्वेश्चन आता है कि सर इनकम टैक्स की जो छूट है वो ढाई लाख है, तीन लाख है, पाँच लाख है, सात लाख है, किसके लिए कितनी लिमिट है, अभी भी कन्फ्यूजन बना हुआ है। तो दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम discuss करेंगे कि किस व्यक्ति को ढाई लाख के बाद टैक्स देना है, किस व्यक्ति को पाँच लाख के बाद देना है, किस व्यक्ति को सात लाख रुपए के बाद टैक्स देना है। तो दे लास्ट तक अगर आप इस वीडियो में बने रहते हैं तो मैं उम्मीद करता हूं आपके ढाई लाख और पाँच लाख और सात लाख वाले सारे के सारे डाउट है क्लियर हो जाने वाले हैं। तो देर ना करते हुए चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Tax free limit ढाई लाख रुपए, पाँच लाख रुपए या सात लाख रुपए। दोस्तों आपके सारे के सारे डाउट हैं इस वीडियो में क्लियर होने वाले हैं, तो लास्ट तक आप इस वीडियो में ज़रूर बने रहें। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं अभी रिसेंट के अंदर 31 मार्च 2023 को जो दोस्तों साल खत्म हुआ है, ये फाइनेंशियल ईयर 22-23 खत्म हुआ है, जिसे कि असेसमेंट ईयर 23-24 भी बोलते हैं। फाइनेंशियल ईयर 22-23, असेसमेंट ईयर 23-24। तो इस साल की आईटीआर हमने भरनी है। तो दोस्तों जिस साल की हम आईटीआर भरेंगे उस साल का तो कम से कम हमें पता हो कि इनकम टैक्स की छूट ढाई लाख रुपए है, तीन लाख रुपए है, पाँच लाख रुपए है या सात लाख रुपए है। तो सबसे पहले हम दोस्तों हम बता दें आपको who is required to file ITR. अब मैं फिर से बता रहा हूं दोस्तों आपको, जो हम इस बात discuss कर रहे हैं इस वीडियो के अंदर वो फाइनेंशियल ईयर बाईस तेईस असेसमेंट ईयर तेईस चौबीस की बात कर रहे हैं। एक लिमिट डिफाइन कर दी है इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने कि इससे ज़्यादा अगर आपकी इनकम हो जाती है तो आपको आईटीआर भरनी पड़ेगी, आपका टैक्स बनता है नहीं बनता है वो बाद की बात है। तो दोस्तों ग्रॉस टोटल इनकम की बात यहाँ की जा रही है किसी भी डिडक्शन लेने से पहले। दोस्तों अगर आपकी एग्जांपल देता हूं मैं, पाँच लाख रुपए इनकम है और एक लाख रुपए की आपकी एलआईसी है, तो आपकी पाँच लाख वाली इनकम को वो मानते हैं जो कि ग्रॉस टोटल इनकम है। वो दोस्तों अगर आपकी इनकम इस लिमिट से आगे चली जाती है तो आपको इनकम टैक्स की रिटर्न भरनी पड़ेगी। आपको पता होगा इनकम टैक्स के अंदर तीन तरह से जो है एसएससी को बांटा गया है। साठ साल से कम वाला व्यक्ति उसके लिए ये लिमिट ढाई लाख रुपए है। साठ साल से अस्सी साल दोस्तों जो कि सीनियर सिटीजन है उनके लिए तीन लाख है, और अस्सी साल से ज़्यादा जो व्यक्ति है जो सीनियर सिटीजन कहलाता है, सुपर सीनियर सिटीजन, उनके लिए ये पाँच लाख रुपए है। तो दोस्तों अगर आपकी एज ये है और आपकी इनकम ढाई लाख, तीन लाख या पाँच लाख से ज़्यादा चली जाती है तो आपको इनकम टैक्स की रिटर्न मैंडेटरली अनिवार्य रूप से भरनी पड़ेगी। हमने ग्रॉस टोटल इनकम की बात करी है। अब हम बात करते हैं दोस्तों जो इनकम टैक्स की एग्जम्पशंस है कि कितने रुपए के बाद आपको टैक्स नहीं देना है। तो दोस्तों पहले तो हमने बात करी थी ग्रॉस इनकम की, अब हम बात करेंगे नेट इनकम की। सारी की सारी छूट लेने के बाद में A T C, A T D, H R A कोई भी आप छूट लेते हैं दोस्तों, उसके बाद में अगर आपकी इनकम ढाई लाख तक आ जाती है तो आपको कोई भी टैक्स नहीं देना है।
तीन लाख तक आ जाती है तो कोई टैक्स नहीं देना है सीनियर सिटीजन के लिए, और अस्सी साल से ज़्यादा वालों के लिए पाँच लाख रुपए है। तो दोस्तों अब यहाँ पे ना तो सात लाख की बात आई ना पाँच लाख की बात आई, हम तो ढाई लाख तीन लाख पाँच लाख की बात कर रहे हैं। लेकिन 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 अभी इस वीडियो में आगे के स्लाइड्स में हम discuss करेंगे दोस्तों कि आपको कैसे टैक्स देना है। तो दोस्तों ढाई लाख रुपए तक मैंने बताया आपको कोई टैक्स स्लैब, कोई भी टैक्स नहीं है। आपको पता होगा दोस्तों इस साल से आपको दो फाइनेंशियल दो दो टैक्स स्लैब हैं, उनमें से एक सेलेक्ट करना है। ये है न्यू टैक्स स्लैब और ये है old tax slab. Old tax slab के अंदर और न्यू टैक्स स्लैब के अंदर दोनों में ढाई लाख रुपए की टैक्स फ्री है। ढाई लाख से पाँच लाख पर आपको पाँच परसेंट देना है ओल्ड टैक्स स्लैब में, और पाँच लाख से दस लाख रुपए तक आपको दोस्तों बीस परसेंट देना है, और दस लाख से कितनी भी ऊपर इनकम हो तीस परसेंट टैक्स देना है। यहाँ पे दूसरी तरफ हम बात करते हैं ढाई से पाँच, पाँच परसेंट है, यहाँ पे ढाई ढाई बढ़ता रहेगा दोस्तों, यहाँ पाँच पाँच परसेंट बढ़ता रहेगा। पाँच से साढ़े सात दस परसेंट, साढ़े सात से दस पंद्रह, साढ़े जो दस से साढ़े बारह बीस, साढ़े बारह से पंद्रह पच्चीस, और पंद्रह लाख से ऊपर आपको तीस परसेंट टैक्स देना है। दोस्तों अभी भी आपका डाउट क्लियर नहीं हुआ होगा कि आप तो ये टैक्स की बात कर रहे हो, हमें तो tax free limit की बात करनी है। तो मैंने आपको बताया जो आईटीआर रिक्वायर्ड इनको जरूरी है, टैक्स इस लिमिट के बाद भरना जरूरी है, कितना टैक्स भरना है वो ये है। अब हम बात करते हैं दोस्तों section 87 a, जिसके कारण कि दोस्तों सारा का सारा ये जो कन्फ्यूजन क्रिएट होता है, ये एक रिबेट की बात करता है section 87 a. अगर आप एक इंडिविजुअल हैं और रेजिडेंट इंडिविजुअल हैं, आप एक एनआरआई नहीं हैं, अगर आप एक एचयूएफ नहीं है, फर्म नहीं है, कंपनी नहीं है, एलएलपी, एओपी, बीओआई नहीं है, आप चाहे लेडीज़ हैं चाहे जेंट्स हैं, आप मेल हैं फीमेल हैं, दोनों की दोनों को दोस्तों 87 ए की रिबेट मिलती है। 87 ए सेक्शन बोलता है दोस्तों अगर आपकी इनकम पाँच लाख रुपए तक है, ये जो 87 ए की रिबेट है सुपर सीनियर सिटीजन को नहीं मिलती है क्योंकि उनको पाँच लाख रुपए तक की टैक्स की पहले से ही छूट मिलती है। तो दोस्तों टोटल इनकम सारी की सारी छूट लेने के बाद में अगर आपकी पाँच लाख रुपए तक आ जाती है दोस्तों, सारी की सारी इनकम आपकी छूट लेने के बाद पाँच लाख रुपए या उससे कम आ जाती है, तो आपको बारह हज़ार पाँच सौ रुपये के टैक्स की छूट मिल जाएगी। अब मैं बता दूं दोस्तों, अगर आप ओल्ड या न्यू टैक्स स्लैब में जाना चाहते हैं और ढाई लाख से पाँच लाख रुपए तक की इनकम है तो उसके ऊपर आपको पाँच परसेंट टैक्स देना था। ढाई लाख से पाँच लाख तक अगर आपकी मान लो जो ढाई लाख रुपए इनकम आती है, ढाई लाख से पाँच लाख रुपए तक ये ढाई लाख रुपए इनकम आ गई और इसका अगर आप पाँच परसेंट करेंगे तो दोस्तों ये बारह हज़ार पाँच सौ रुपये आपका टैक्स बन जाएगा और आपको वो टैक्स पे करना पड़ सकता था। लेकिन section 87 a बोलता है बारह हज़ार पाँच सौ तक का टैक्स आपको, आपसे हम नहीं लेंगे, आपको रिबेट दे देंगे, आपको छूट दे देंगे। तो जिनका टैक्स बारह हज़ार पाँच सौ तक बनता है उनको बारह हज़ार पाँच सौ के टैक्स की फ्री है, जिनकी इनकम पाँच लाख तक है। तो दोस्तों अगर आपकी इनकम पाँच लाख से कम है तो भी आपको सारा का सारा टैक्स माफ़ हो जाएगा, क्योंकि मैक्सिमम बारह हज़ार पाँच सौ की छूट आपको यहाँ पे मिल जाएगी। तो दोस्तों अगर आप एक नॉर्मल इनकम कमाते हैं, जैसे कि सैलरी, बिजनेस की इनकम, तो इस तरह की इनकम पर तो आपको ये मिल जाएगा, दोनों ही टैक्स स्लैब में मिल जाएगा, अगर आप न्यू में जाएं या ओल्ड में जाएं। ये फाइनेंशियल ईयर बाईस तेईस की हम बात कर रहे हैं, क्योंकि ढाई से पाँच तक का टैक्स मैंने आपको बता ही दिया, पाँच परसेंट है, वो पाँच परसेंट बनता है बारह हज़ार पाँच सौ और बारह हज़ार पाँच सौ तक का कोई टैक्स नहीं देना है। तो इस तरह से दोस्तों आपको पाँच लाख रुपए तक की इनकम पर टैक्स नहीं देना है, अगर आपकी इनकम पाँच लाख रुपए तक है तो। अगर आपकी इनकम पाँच लाख से ज़्यादा है तो ढाई लाख रुपए तक ही आपकी टैक्स की छूट है आपको मिलने वाली है। लेकिन दोस्तों एक ट्विस्ट और आ गया अब यहाँ पे, 87 ए, अगर आपकी नॉर्मल इनकम नहीं है दोस्तों, आपको पता होगा कुछ special income, long term capital gain, short term capital gain, lottery की इनकम या कुछ ऐसी इनकम है जिसके ऊपर आपको फ्लैट रेट में टैक्स देना पड़ता है। अब एग्जांपल देता हूं दोस्तों मैं, अगर आप न्यू टैक्स स्लैब में जाते हैं या ओल्ड में जाते हैं, आपकी साढ़े चार लाख रुपए इनकम है, तो आपकी पाँच लाख से कम इनकम है, तो आप बोल दोगे सर मुझे तो कोई भी टैक्स नहीं देना, मेरी इनकम तो पाँच लाख से कम है। लेकिन दोस्तों इस साढ़े चार लाख रुपए के अंदर डेढ़ लाख रुपए की जो इनकम थी वो आपकी शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन है। आपको पता होगा अगर आप शेयर मार्केट से कमाई करते हैं और शॉर्ट टर्म इनकम कमाते हैं तो आपको पंद्रह परसेंट टैक्स उस पर भी देना पड़ जाएगा। अब हमने बात कर दी दोस्तों ढाई लाख रुपए तक आपकी टैक्स है जो बिल्कुल माफ़ है, और डेढ़ लाख रुपए के ऊपर आपको पंद्रह परसेंट टैक्स देना पड़ेगा जो कि बाईस हज़ार पाँच सौ हो जाता है। तो दोस्तों बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये के ऊपर आपको टैक्स देना पड़ेगा। इसके अलावा जो आपका टैक्स जो छूट मिलनी थी आपको वो सिर्फ बारह हज़ार पाँच सौ की छूट मिलनी थी। तो दोस्तों दस हज़ार रुपये आपको एडिशनल और देना पड़ जाएगा अगर आपकी इनकम पाँच लाख से कम है तो भी, लेकिन आपकी कोई स्पेशल इनकम आई है। वैसे तो यहाँ पर दोस्तों ढाई लाख से आप अगर डेढ़ लाख कमाते हैं तो पाँच लाख बनता है, वैसे तो ढाई लाख से कम आ गई आपकी इनकम, लेकिन फिर भी उसके ऊपर तो आपको स्पेशल रेट इनकम देनी पड़ेगी डेढ़ लाख रुपए के ऊपर। तो इस तरह से आपको पाँच लाख से कम पर भी टैक्स देना पड़ सकता है। ये जो एटी सेवन ए की रिबेट है, अगर आपकी सैलरी की इनकम आती है तो पाँच लाख तक कोई टैक्स नहीं है। अगर आपकी दोस्तों पीजीबीपी है, कैपिटल गेन है तो बारह हज़ार पाँच सौ की छूट ले सकते हैं। हाउस प्रॉपर्टी अदर सोर्स में भी ले सकते हैं। अगर आपकी कोई स्पेशल इनकम है, लॉटरी की इनकम है, क्रिप्टो की इनकम है, तो आपको 87 ए का रिबेट नहीं मिलेगी। फिर आपको उनके ऊपर तो फ्लैट जो टैक्स देना पड़ेगा, चाहे इनकम आपकी पाँच लाख से कम है तो भी बारह हज़ार पाँच सौ के टैक्स की छूट आप नहीं ले सकते हैं अगर आपकी ये इनकम आती है तो। तो दोस्तों फिर एक एग्जांपल दे दूं, दो लाख चालीस हज़ार रुपये आपकी इनकम है सारी छूट लेने के बाद, तो कोई रिबेट नहीं है, कोई टैक्स नहीं लगेगा। अगर आपकी इनकम आती है तीन लाख पचास हज़ार रुपये, ढाई लाख से ऊपर चलेगी दोस्तों, ढाई लाख रुपए से एक लाख रुपए ऊपर चलेगी तो एक लाख पे पाँच परसेंट आपका पाँच हज़ार रुपये टैक्स था, वो सारा का सारा माफ़ हो जाएगा, टैक्स जीरो पड़ेगा आपका। अगर आपकी इनकम पाँच लाख पूरी पूरी है दोस्तों तो जो बारह हज़ार पाँच सौ तक का टैक्स था वो वो सारा का सारा आपका माफ़ हो जाएगा, टैक्स आपको जीरो देना है।
अब दोस्तों आपकी पाँच लाख रुपए से एक भी रुपए इनकम ऊपर चली गई तो आपको 87 ए की रिबेट नहीं मिलने वाली है, आपको जो टैक्स है उसकी रिबेट जीरो मिलेगी और बारह हज़ार पाँच सौ रुपये और उस एक रुपये के ऊपर भी आपको बीस परसेंट या आप टैक्स स्लैब के हिसाब से आपको टैक्स देना पड़ जाएगा। तो इस तरह से पाँच लाख रुपये तक जिसकी इनकम है उसको कोई भी टैक्स नहीं देना है, कोई भी टैक्स का मतलब बारह हज़ार पाँच सौ के टैक्स की छूट मिल जाएगी। तो दोस्तों सात लाख रुपए वाला क्या फंडा था, अभी आपने सुना होगा बजट के अंदर एक फरवरी 2023 को जब वित्त मंत्री जी ने भाषण दिया था तो सात लाख रुपए टैक्स फ्री कर दी थी। तो वो भी सात लाख रुपए टैक्स फ्री नहीं थी, वो भी सेम का सेम फंडा था। जैसे आपको बारह हज़ार पाँच सौ के रिबेट की छूट मिलती थी, उस रिबेट को पच्चीस हज़ार रुपये इन्होंने कर दिया था। अगर आप एक रेजिडेंट इंडियन हैं, अगर फर्म कंपनी एलएलपी नहीं है, मेल फीमेल है, तो दोस्तों आपको सात लाख रुपए तक कोई भी टैक्स नहीं देना है। लेकिन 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 दोस्तों ये जो है आपका फाइनेंशियल ईयर तेईस चौबीस के लिए है। आपको पता होगा एक चार दो हज़ार तेईस से अभी जो नया साल चालू हुआ है ये इकतीस तीन दो हज़ार चौबीस को ये साल ख़त्म होगा और उस साल के ख़त्म होने के बाद जब आईटीआर भरेंगे जब आपको सात लाख रुपए तक कोई भी टैक्स नहीं देना है। ये दोस्तों न्यू टैक्स स्लैब में ही है। जो पहले बारह हज़ार पाँच सौ की छूट मिलती थी ये ओल्ड भी में मिलती थी और न्यू में भी मिलती थी। लेकिन अगर आप सात लाख रुपए तक टैक्स फ्री चाहते हैं तो आपको सिर्फ न्यू टैक्स रिजाइम में जाना पड़ेगा, फाइनेंशियल ईयर तेईस चौबीस, असेसमेंट ईयर चौबीस पच्चीस, क्योंकि ये अभी रिसेंट के अंदर बजट में अनाउंस हुआ था। तो इस तरह से दोस्तों जो नया बजट आएगा, न्यू टैक्स स्लैब में जाएंगे तो आपको पता होगा इनकम टैक्स की जो ढाई लाख से तीन लाख रुपए ये लिमिट कर दी है, लेकिन ये न्यू टैक्स स्लैब में की है। तीन लाख तक कोई भी टैक्स नहीं है, तीन से छः पाँच परसेंट, छः से नौ दस परसेंट, नौ से बारह पंद्रह, बारह से पंद्रह बीस और पंद्रह लाख से ऊपर तीस परसेंट टैक्स आपको देना पड़ता है। अब दोस्तों मैं बात करता हूँ ये सात लाख रुपए तक का, तो यहाँ पे कोई बात ही नहीं कर रही इन्होंने, तीन लाख रुपए, छः लाख रुपए, नौ लाख रुपए है। तो आपको पता होगा तीन लाख तक कोई भी टैक्स नहीं है और तीन लाख से छः लाख रुपए तक का जो टैक्स है तीन लाख रुपए के ऊपर वो बनता है दोस्तों आपका पाँच परसेंट के हिसाब से पंद्रह हज़ार रुपये। इसके बाद में जो सात लाख रुपए दोस्तों वो इस स्लैब में आ जाता है छः लाख से नौ लाख रुपए तक, तो इसका ऊपर वाला एक लाख रुपए और उसका दस परसेंट ये बन गया दोस्तों दस हज़ार रुपये। तो पंद्रह और दस पच्चीस हज़ार रुपये तक का जो टैक्स बनता है आपका वो आपको एटी सेवन ए के अंदर रिबेट मिल जाएगी। अगर आप ओल्ड टैक्स स्लैब में जाते हैं तो दोस्तों तीन की जगह ढाई लाख की छूट है, ढाई से पाँच पाँच, पाँच से दस बीस और दस लाख से ऊपर तीस परसेंट है। आपको पता होगा ओल्ड टैक्स स्लैब में काफ़ी सारी deductions, exemptions, H R A, home loan की छूट मिल जाती है, लेकिन आप न्यू टैक्स स्लैब में जाएंगे सात लाख रुपए तो टैक्स फ्री है, लेकिन कोई भी डिडक्शन आप यहाँ पे नहीं ले पाएंगे। तो पहले दोस्तों मैंने आपको बताया था बारह हज़ार पाँच सौ के टैक्स की छूट है, अब पच्चीस हज़ार के टैक्स की छूट मिल जाएगी। पच्चीस हज़ार रुपये का टैक्स दोस्तों आपकी सात लाख रुपये तक की इनकम पर बनता है, तो सात लाख रुपए तक की इनकम है तो कोई भी टैक्स आपको नहीं देना है। लेकिन दोस्तों फिर से बात आ जाती है, अगर कोई स्पेशल इनकम आपकी है, तो स्पेशल इनकम के ऊपर आपको स्पेशल टैक्स देना पड़ेगा। तो अगर मैं आपको एग्जांपल से बता दूं, ये देखिए, अगर आपको 87 ए के बेनिफिट का अगर आपकी इनकम 7 लाख तक है तो 25,000 के टैक्स की छूट मिल जाएगी। अगर आपका नॉर्मल इनकम है तो 25,000 तक कोई भी टैक्स नहीं देना है। और 7 लाख रुपए से एक भी रुपये ऊपर इनकम चली जाती है दोस्तों तो आपको 3 लाख रुपए की छूट मिलेगी। अगर आप न्यू टैक्स स्लैब में जाते हैं तो 25,000 तो टैक्स देना ही पड़ेगा और उसके ऊपर वाला भी टैक्स आपको देना पड़ेगा। तो अगर अब मैंने बताया कि 7 लाख, अगर आपकी 5.5 लाख रुपए इनकम है और उस पर 2 लाख रुपए शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन है तो उसके ऊपर भी आपको दोस्तों मैंने बताया 15% टैक्स देना होता है, तो 30,000 रुपये टैक्स आपको देना पड़ेगा। और उससे जो और भी इनकम है दोस्तों पाँच, जैसे मान लो 35,000 रुपये, बत्तीस पाँच सौ आपका टैक्स बन जाता है यहाँ पे, और आपको छूट तो सिर्फ 25,000 की मिलने वाली है, तो आपको 7500 रुपये टैक्स देना पड़ जाएगा। तो इस तरह से डिपेंड करता है कि आपकी इनकम का टाइप क्या है, इनकम का सोर्स क्या है, और आपकी ओवरऑल इनकम अगर है 7 लाख तक तो कोई भी टैक्स नहीं देना है। तो दोस्तों आई होप कि आपको ये समझ आ गया होगा कि जिसकी इनकम 5 लाख रुपए तक है उसको कोई भी टैक्स नहीं देना है, 5 लाख से ऊपर वाले को 2.5 लाख के बाद टैक्स देना स्टार्ट हो जाएगा। ये फाइनेंशियल ईयर हमने बात की थी 22-23 के लिए, असेसमेंट ईयर 23-24 के लिए। और फाइनेंशियल ईयर जो 23-24 है जो कि असेसमेंट ईयर 24-25 हो जाएगा, उसके लिए 7 लाख तक कोई भी टैक्स नहीं देना है अगर आप न्यू टैक्स स्लैब में जाते हो, अगर आपकी नॉर्मल इनकम है। वीडियो अच्छी लगी हो तो दोस्तों लाइक ज़रूर करें। इस तरह के और भी कंटेंट के लिए आप हमें सब्सक्राइब कर लें, हमारा हौसला बढ़ाएं अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो, क्योंकि सब्सक्राइब करने का कोई पैसा नहीं लगता है। ऐसा कोई भी व्यक्ति जो 2.5 लाख, 3 लाख, 5 लाख, 7 लाख रुपए के ऊपर कन्फ्यूज था तो उन, उनके साथ में शेयर करनी है वीडियो। फिर भी कोई आपका कमेंट डाउट रह जाता है तो कमेंट कर दें दोस्तों, हम उसका भी रिप्लाई करने की कोशिश करेंगे। थैंक यू सो मच दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।